आज की रेसिपी है बहुत ही खास, क्योंकि बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद आने वाली है रेसिपी, जिसे आप लंच बॉक्स में भी बना सकते हैं, यानी कि बच्चों का टिफ़िन हो या फिर आपकी हस्बैंड का टिफ़िन हो, आप उनके लंच बॉक्स में इस सब्ज़ी को रख सकते हैं, क्योंकि ये सूखी सब्ज़ी में आती है और टेस्ट में भी लाजवाब बनती है। बनाना भी बहुत सिंपल है और बहुत क्विक भी है। तो आइए इसे बनाते हैं। यहाँ पर मैंने तीन मीडियम साइज़ के आलू ले लिए हैं। हाफ के जी अरबी थी जिसमें से काफ़ी हद तक कुछ सूख चुकी थी, जिसको मैंने रिमूव कर दिया है इन अरबी में से। अच्छी अच्छी अरबी को हमने इस तरह से गोल गोल चॉप कर लिया है। साथ ही यहाँ पर हमने तीन मीडियम साइज़ के आलू लिए थे, उनको भी हमने चॉप कर लिया है। और एक पैन लेंगे और उसमें सरसों के तेल को हीट कर लेंगे। इसमें आपको ऐड कर देना है कुछ खड़े मसाले, बट मैं यहाँ पर ज़ीरा डाल रही हूँ। थोड़ी सी हींग ऐड करेंगे इसमें। इसके साथ ही आप इसमें ऐड कर सकते हैं कुछ और खड़े मसाले और इसमें सरसों के दाने या फिर राई आप इसमें ऐड कर दीजिएगा, जिससे बहुत अच्छा तड़का लगता है। आप इसमें चाहें तो सूखी लाल मिर्ची पाउडर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं या चिली फ्लेक्स, बट मैं यहाँ पे ग्रीन चिली का यूज़ कर रही हूँ। इसके साथ ही दो बड़ी प्याज ली थी जिसको मैंने बारीक चॉप कर लिया है। आप चाहें तो थिनली स्लाइस भी कर सकते हैं या फिर इस तरह से इसको चॉप कर लीजिएगा। इस तरह से चॉप करते हुए अच्छे से आपको इन प्याज को कलर चेंज होने तक भूनते रहना है। एक बार कलर चेंज हो जाए तब आपको इसको अच्छे से पलटते रहना है और थोड़ी देर के लिए हमने इसको दोबारा से भूनेंगे। प्याज की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा है, इसीलिए हमने इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा सेकने में। इसी बीच में मैं क्या करूँगी, थिनली स्लाइस किए हुए टमाटर आप ऐड कर देंगे। एक से दो टमाटर आप ऐड कर दीजिएगा इसमें। मैं एक ही टमाटर यूज़ कर रही हूँ। इस तरह से मैंने थिनली स्लाइस इसको कर दिया है। इससे इसका कलर बहुत अच्छा आता है और टेस्टी भी बहुत बनती है। तो इस तरह से ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, एंड तक रेसिपी को ज़रूर देखिएगा। अभी तक आपने Aromatic Cooking को फेसबुक पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से फॉलो कर लीजिए। और Aromatic Cooking को अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं हमारी ये वीडियो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और दोस्तों के साथ इस रेसिपी को शेयर कर दीजिए। तो भाई आलू और अरबी शायद ही कोई ऐसा होगा जिसको नहीं पसंद होंगे। कुछ लोग मजबूरी में नहीं खा पाते हैं, जिससे कि डायबिटीज़ किसी को है या फिर वेट लॉस करना है। बट इसको आप अगर वेट लॉस के इशू में है तो आप इसको लिमिटेड अमाउंट में ले सकते हैं, बट डायबिटीज़ के केस में ये दोनों ही चीज़ें आपको अलाउड नहीं है। तो इस तरह से मैंने जो अरबी को चॉप किया था, थिनली स्लाइस कर लिया था हमने, इसको गोल शेप में काटा था, यानी कि राउंड शेप में। आलू आपको ध्यान रखना है बड़े नहीं लेने हैं, क्योंकि मैच नहीं करेंगे, क्योंकि अरबी के साइज़ से मैच हो जाने चाहिए। तो आलू आप चाहे थोड़े से और छोटे ले सकते हैं और या इस तरह से मीडियम साइज़ के पटाटोस ले लीजिएगा। मेरे पास मीडियम साइज़ के पटाटोस थे, मैंने वही इस्तेमाल किए हैं। अब थोड़ी देर इसी के साथ आप इसको सेक लेंगे, यानी कि जो मसाला हमने इसमें भुना था उसी के साथ प्याज, टमाटर, इसके साथ हम इसको सेक लेंगे थोड़ी देर के लिए और इसको पलटते रहेंगे।
बेसिक पर्पस है, आप इसको सब भून लेंगे थोड़ा सा, जैसे कि हम कोई भी वेजिटेबल बनाते हैं, गोभी एक्सेट्रा, तो उसको थोड़ा सा पहले सेक लेते हैं। इसमें आप कम ऑयल से भी इसको बना सकते हैं, यानी कि लिमिटेड ऑयल के साथ भी ये रेसिपी ईजिली बनकर तैयार हो जाती है। और ये क्विक भी है, आसान है रेसिपी। इसमें आप ऐड कर दीजिएगा एज़ पर the test मिर्ची पाउडर, पर यहाँ पे मैं हल्दी ऐड कर रही हूँ वन टीस्पून, धनिया एक से दो टीस्पून धनिया पाउडर आप इसमें ऐड कर दीजिएगा। ज़ीरा पाउडर आप चाहें तो हाफ टी स्पून इसमें ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा गरम मसाला टोटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऐड कर दीजिएगा। मैं यहाँ पे चाट मसाला ले रही हूँ ताकि इसमें खट्टापन आ जाए। थोड़ा सा टैंगी सा फ्लेवर देने के लिए मैंने इसमें चाट मसाला ऐड किया है। टोटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऐड करिएगा, आप चाहें तो स्किप कर दीजिएगा। इस तरह से देखिए कुछ बेसिक से मसालों के साथ ये बेहतरीन सी रेसिपी आपकी बनकर तैयार होती है कुछ ही मिनटों में। इसमें आप सॉल्ट ऐड कर देंगे ताकि अच्छे से मॉइस्चर रिलीज़ हो जाए और सारे ही मसाले हमारे अरबी और आलू के साथ मिक्स हो जाएं। आप चाहें तो थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल कर दीजिएगा और इन मसालों को इसी के साथ पका लीजिएगा। पर जैसे जैसे प्रोसेस होगी कुकिंग की, उसी तरह से ये मसाले भी इसमें पक जाएंगे। बस आपको ध्यान रखना है, इसको अच्छे से सेकते रहना है और बीच बीच में स्टर करते रहना है। इसको आप बिना पानी के बनाना चाहते हैं तो इसको ढक के रख दीजिएगा हल्की आंच पर और बीच बीच में स्टर करते रहिएगा। बस उसमें ये आपके चांसेस बढ़ जाते हैं कि जो हमारे पास अरबी है और आलू है कुछ कुक हो जाता है, क्योंकि आलू इसमें सबसे पहले कुक होंगे, अरबी पे डिपेंड करता है। अरबी की क्वालिटी कभी-कभी ऐसा होता है कि हम उसको कितना भी बॉईल कर लें या कुक कर लें तो वो कच्ची ही रह जाती है। अगर ये अच्छी है अरबी तो ये प-, आसानी से पक जाएगी आलू के साथ साथ ही, अदरवाइज़ आलू पहले पकेगा और अरबी को समय लगेगा। तो इसीलिए आप इसमें थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल कर सकते हैं। मैं इसको थोड़ी देर के लिए सेकने के लिए छोड़ दूंगी। एक बार फिर आपको याद दिला दूं, Aromatic Cooking को आप इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए, जहां पर डेली आपकी रील्स मिल जाती हैं। सेहत डिलाइट पर हम हेल्थी टिप्स भी आपको शेयर करते हैं। देखिएगा मैंने इसको कवर करके कुछ देर के लिए रख दिया था, इसमें मॉइस्चर रिलीज हो गया था। मैंने अभी तक इसमें पानी स्प्रिंकल नहीं किया है। जो मॉइस्चर रिलीज हुआ था वही मैंने इसमें ऐड कर दिया है। इसको अच्छे अच्छे मिक्स करते रहेंगे, यानी कि स्टर करते रहना है आपको। आपको रेसिपी कैसी लगती है हमारी, ज़रूर हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आप कहाँ से ये रेसिपी देख रहे हैं ये भी हमें शेयर करना मत भूलिएगा। तो इस तरह से आप इसको पराठे के साथ, पूड़ी के साथ, चपाती के साथ ज़रूर इंजॉय कर सकते हैं। अब देखिए मैं यहाँ पे पानी के छींटे दे रही हूँ, यानी कि थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल कर रही हूँ। ज़्यादा पानी मैं नहीं ऐड करूँगी, बस इतना पानी रखना है कि इससे मॉइस्चर इसको मिल जाए और इसी की स्टीम में ये कुक हो जाए। Salt as per the taste आप इसमें और बढ़ा दीजिएगा।
क्योंकि हमने एक चम्मच ही सॉल्ट पहले इसमें ऐड किया है। देखिए इसमें इतना मॉइस्चर आ गया है कि ये अच्छे से कुक हो जाएंगे। जितना मॉइस्चर ऊपर रिलीज़ होकर इसके कवर पर आ जाएगा उसी को इसमें आप डिज़ोल्व कर देंगे और बीच बीच से अच्छे से स्टर करते रहेंगे। जितने अच्छे से ये सिक जाएंगी उतने अच्छे से आपकी अरबी बनकर तैयार हो जाती है। देखिए मैं इस तरह से प्रेस करके देख रही हूँ। सबसे पहले अरबी को प्रेस किया है क्योंकि इसमें टाइम लगता है। तो अरबी एकदम परफेक्टली आपकी कुक हो चुकी है। मैं इसको थोड़ी देर के लिए और स्टीम करूँगी। थोड़ी देर स्टीम करने के बाद में मैंने इसमें चॉप किया हुआ कोरिएंडर ऐड कर दिया है। आप चाहें तो इसमें करी पत्ते का तड़का भी लगा सकते थे। तो इस तरह से कोरिएंडर को चॉप करके मैंने इसमें ऐड कर दिया है और एक बार आप इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये बहुत ही बेहतरीन रेसिपी होती है। बच्चे अगर इंजॉय नहीं करते हैं धनिया या कोई भी ऐसी चीज़ें तो आप पालक के साथ भी इसको बना सकते हैं। यानी कि आप पालक और मसाला कतली भी इस तरह से बना सकते हैं। उसमें चॉप करके पालक को डाल दीजिएगा, बच्चे डेफिनेटली इस रेसिपी को एंजॉय करेंगे। तो इस तरह से आप इस रेसिपी को अपने तरीके से कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं या मॉडिफाई कर सकते हैं। तो उनकी पसंदीदा जो भी वेजिटेबल है उसमें आप कुछ हेल्दी मिला दिया करें तो ये बहुत ही हेल्दी ऑप्शन हो जाता है। तो इस तरह से आपके लिए हेल्दी टिप्स लेकर आती रहूँगी। तो आप ज़रूर इस रेसिपी को एंजॉय कीजिएगा। आज का टिप आपके लिए था कि आप जो भी आलू या कोई सब्ज़ी बना रहे हैं उसमें पालक ऐड कर दीजिए, बच्चे डेफिनेटली एंजॉय करेंगे क्योंकि टेस्टी तो लगेगा ही, साथ ही साथ हेल्दी भी हो जाएगा। तो ज़रूर इस टिप को अपनाइएगा और टेस्टी सी रेसिपी कैसी लगी आपको बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी।